हाय गाइस, आज हम इस Video में देखेंगे कि मोबाइल से आप PC में किस तरह से SHARE कर सकते हो कोई भी Files को। तो सबसे पहले आपको कुछ भी फाइल SHARE करना है PC से मोबाइल में या मोबाइल टू PC, तो आपके पास सबसे पहले तो एक ऑप्शन आता है मोबाइल में क्या चीज़ है आपके पास कनेक्शन के लिए। एक किसी PC में मोबाइल ब्लूटूथ होता है, किसी में वाईफाई होता है। तो मैं यहाँ पे वाईफाई के थ्रू आपको कनेक्ट करके बताऊंगा कि आप मोबाइल को कैसे कनेक्ट कर सकते हो। तो सबसे पहले आपने मोबाइल में क्या करना है, एक ऐप होता है एम एक्स प्लेयर बोल के, तो उसको ऑन करना है। एम एक्स प्लेयर में जाके आपने यहाँ पे क्लिक करना है, ये साइड। उसमें क्लिक करने के बाद आपको ये एक ऑप्शन देगा एम एक्स SHARE का, यहाँ क्लिक कर दीजिए। जैसे आप एम एक्स SHARE में क्लिक करते हो तो उसके बाद में आपको SHARE टू PC का ऑप्शन देगा। आप धीरे धीरे देखिए, लगा तो मैं आपको बैक करके फिर से बता देता हूँ। हाँ, तो मैं आपको फिर से बता देता हूँ, आपने एम एक्स प्लेयर को ऑन करना है। एम एक्स प्लेयर ऑन करने के बाद ये बर्गर आइकॉन होता है, इसको बर्गर आइकॉन बोलते हैं, इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आपका यूज़र, जब आप एम एक्स प्लेयर इंस्टॉल करते हो ना, उस टाइम में आपको मोबाइल यूज़र बनाना पड़ता है, तो वो यूज़र है ये। तो उसमें आपने यहाँ पे आता है एम एक्स SHARE, ये PC के लिए है M X SHARE, PC mobile जिससे भी कनेक्ट करना है उसके लिए। तो हम यहाँ से PC में कनेक्ट करना चाहते हैं तो SHARE टू PC पे क्लिक करेंगे। इसमें आपको एक लोकेशन सर्विस अलाउ करना होता है कि आपका लोकेशन कौन सा है, क्योंकि PC में भी सेम लोकेशन लगता है। यहाँ से अलाउ कर दीजिए, उसको परमिशन दे दीजिए। उसके बाद एक बैक करिए, यहाँ पे आपको कुछ डिटेल देगा, तो वो डिटेल आपको फिल करना होता है। जैसे मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे उसने दिया है connect your PC to the following hotspot. आपका हॉटस्पॉट ऑटोमेटिकली ऑन हो गया होगा अभी, और उसमें Android share underscore seven zero three five ये नाम से अभी PC में बताया होगा। तो मैं आपको Laptop में बता देता हूँ। यहाँ पे मैं उसके वाईफाई में गया, जैसे मैं वाईफाई ऑन करूँगा तो आपको ये नाम देगा Android share seven zero three five, तो ये नाम से देगा। आपने इसमें कनेक्ट करना है। ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट नहीं होता है क्योंकि हर बार इसका न्यू पासवर्ड जनरेट होता है। तो अब इसके बाद में हमने वापस मोबाइल पे आना है। मोबाइल पर आपको यहाँ पर एक पासवर्ड बताया है, ये हर बार न्यू जनरेट होता है। तो अभी जो पासवर्ड है वो डाल देते हैं हम seven five two one zero वाला। तो हम यहाँ पे PC में डाल देते हैं, हम आपको PC में पासवर्ड डाल के बता देते हैं seven five two one zero D F seven D three eight six. अब इसको एंटर कर दिया है हमने।
अब यहाँ पे आपको बता देगा कि कनेक्टेड, लेकिन एक्चुअल में ये अभी शेयरिंग के लिए कनेक्ट नहीं हुआ है, अभी सिर्फ ये डिवाइस उस ये ऐप उससे कनेक्ट हुआ है पीसी से। अब इसको हमें कनेक्ट करना है तो उसके लिए नेक्स्ट स्टेप है, एम एक्स प्लेयर में बताया है कि enter the following web address on your PC browser. ये वेब एड्रेस आप कोई भी ब्राउज़र में यूज़ करो, लेकिन use Google Chrome to gain better experience. उसने एक पॉइंट बेटर एक्सपीरियंस के लिए बताया कि आप गूगल क्रोम यूज़ करो। तो हम ये लिंक को गूगल क्रोम पे डालना है हमें, तो हम सेम एच टी टी पी से जो है वही लिंक को डाल देते हैं गूगल क्रोम पे। तो हम गूगल क्रोम के ये सर्च में आए ऊपर, तो जूम करके आपको बता देते हैं हम कहाँ पर आए बल्कि यहाँ पर देखिए। अब यहाँ पे हमको डालना है ब्राउज वो लिंक, तो H T T P same two dot से आपने शिफ्ट दबा के एल के बाजू वाला बटन दबाना है और ये आपका आईपी एड्रेस जो मैंने पहले एंटर किया था आपने सेम वैसे ही डालना है। जैसे डॉट यहाँ पे है, यहाँ पे एक डॉट, यहाँ पे दो डॉट, सेम वैसे ही डाल के आपने सिर्फ एंटर करना है। जैसे आप एंटर कर, करते हो तो आपको मैं दोनों जगह बता देता हूँ। देखो पीसी में भी बता दिया, मोबाइल में भी बता दिया कनेक्टेड सक्सेसफुली, यहाँ पे बता दिया मोबाइल में कनेक्टेड सक्सेसफुली और पीसी में भी बता दिया आपका कनेक्टेड सक्सेसफुली। अब मैं यहाँ से आपको कुछ Files SHARE करके बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए ये मेरे पास कुछ Files है, मैं यहाँ पे मोबाइल को रख देता हूँ, मोबाइल को रख दिया हूँ। मोबाइल में देखिए अभी भी वही स्क्रीन है। मैं इसमें से ये एक चैनल का लोगो है मेरा डायनामिक घर, उसका लोगो मैं यहाँ से ड्रैग करके ब्राउज़र में लेके जाके यहाँ ड्रॉप कर दे रहा हूँ। तो आप देखोगे कि मोबाइल में भी ये चीज़ आ चुकी है और बहुत फास्ट होता है इसका शेयरिंग। तो आपको फिर से बता देता हूँ एक छोटा सा Video Send करके, Video थर्टी सेकेंड का है, तो मैं यहाँ से यहाँ ड्रैग कर दिया हूँ, तो आप देखोगे कि मोबाइल में भी बहुत फास्ट आ चुका है। तो इस तरह का ये शेयरिंग ऑप्शन है एम एक्स प्लेयर के थ्रू। तो आपको ये Video कैसा लगा, आप Video, Video को LIKE कर दीजिए, COMMENTS के थ्रू हमें बताइए कि Video कैसा लगा। और इस तरह के और Videos के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए और साथ में बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए ताकि आपको फ्यूचर में आने वाली सभी Videos की नोटिफिकेशन मिलती जाए। तो मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए Thank You.